एक दूज़ा के वास्ति में श्रवन और सुमन है एक दूसरे से कुछ दूरी पर रामनाद की शर्ट के अनुसार सुमन श्रवन से दूरी बनाए हुए है इसलिए जब श्रवन ने सुमन को पी टी सी लैंड के मसले में उसकी मदद करनी चाही तो सुमन ने श्रवन की मदद लेने से कर दिया साफनकार सुमन अब अदित्य की मदद ले रही है उसी मैटर में ये बात श्रवन को बहुत हर्ट कर गई इतना ही नहीं सुमन और अदित्य को एक साथ मुस्कुराते और खुश देख शरवन का मानुद दिल ही तूट गया ग्लास पर अपना हाथ जोर से मार कर शरवन ने अपने जैलिसी और तकलीफ का नमूना दिया दूसरी तरफ सुमन भी जानती है कि शरवन उससे अपसेट है पर प्रितियर पुशकर की खुशियों के लिए सुमन शरवन से कुछ भी सौट आउट नहीं करना चाती इन दोनों के बीच की मिसिंडस्टेंडिंग्स कब दूर होती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा करना चाला वक्त है करना चाला वक्त है ये ये वाला वक्त है